Hello everyone, Indian judicial service में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग पुलिस अधिनियम 1861 और उत्तर प्रदेश पुलिस रेगुलेशन से पार्ट फोर में हम लोग क्वेश्चन नंबर 101 से लेकर 120 तक करेंगे। जिस व्यक्ति ने भी प्रीवियस वीडियो नहीं देखे हैं उन सभी वीडियोस का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 101, सभी संज्ञेय अपराध जिसकी पुलिस थाने में रिपोर्ट की गई है उन्हें किसमें दर्ज किया जाना चाहिए? तो ऑप्शन ए है यहाँ पर manual of government awards book में, ऑप्शन बी है इंग्लिश अपराध रजिस्टर में, ऑप्शन सी है मुकदमे की डायरी में और ऑप्शन डी है किसी में नहीं। तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही होगा, इंग्लिश अपराध रजिस्टर में। और इसका जो प्रावधान है वो पैरा नंबर 16 में बताया गया है, यानी पुलिस उत्तर प्रदेश पुलिस रेगुलेशन में पैरा नंबर 16 ये कहता है कि सभी जो संज्ञेय अपराध हैं जिनकी पुलिस थाने में रिपोर्ट की गई है वो इंग्लिश अपराध रजिस्टर में दर्ज किए जाएंगे और इसे जर्नल रजिस्टर भी कहा जाता है। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 102, पुलिस अधीक्षक की अनुपस्थिति में मुख्यालय का कार्यभार ग्रहण करेगा। तो पुलिस अधीक्षक की अनुपस्थिति में मुख्यालय का कार्यभार कौन ग्रहण करेगा? ऑप्शन ए है यहाँ पर एक सहायक अधीक्षक जो जिले का कार्यभार ग्रहण करने की योग के लिए योग्यता प्राप्त हो। ऑप्शन बी है जब ऐसा अधिकारी ना हो तो राजपत्रित अधिकारी के पद से सेवाकाल में वरिष्ठ अधिकारी, जो भी राजपत्रित अधिकारी के सेवाकाल में वरिष्ठ अधिकारी वो। ऑप्शन सी है यदि मुख्यालय में कोई राजपत्रित अधिकारी उपस्थित नहीं है तो मुख्यालय के निरीक्षकों में से अंग्रेजी का जानकार निरीक्षक। और ऑप्शन डी है यहाँ पर, यहाँ पर केवल ए और बी। तो इस प्रश्न का जो उत्तर है वो ऑप्शन ए है, एक सहायक अधीक्षक जो जिले का कार्यभार करने के लिए योग्यता प्राप्त हो। और इस जो है क्वेश्चन का जो प्रावधान है वो para number Uttar Pradesh police regulation के पैरा नंबर 17 में दिया हुआ है। पैरा नंबर 17 इस बात की चर्चा करता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न पे आते हैं। Question number 103, the reserve police line का प्रभारी अधिकारी होता है। तो जो रिजर्व पुलिस लाइन है उसका प्रभारी अधिकारी कौन होता है? तो ऑप्शन ए है यहाँ पर रिजर्व निरीक्षक, ऑप्शन बी है पर पुलिस अधीक्षक, ऑप्शन सी है सहायक अधीक्षक, इसमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो है रिजर्व जो है निरीक्षक जो होगा वो रिजर्व पुलिस लाइन का प्रभारी अधिकारी होगा। और इसकी जो बात है, इस क्वेश्चन की जो चर्चा की गई है वो पैरा नंबर एट में बत-, एटीन में बताया गया, सॉरी पैरा नंबर 18 इस चीज़ की बात करता है। पैरा नंबर 18 जो है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ रिजर्व इंस्पेक्टर, यानी जो है रिजर्व निरीक्षक है उसकी बात करता है, उसकी दायित्वों की कर्तव्यों की बात यहाँ पर पैरा नंबर 18 में कही गई है। तो ऑप्शन ए यहाँ पर सही है।
अगले प्रश्न पे आते हैं, प्रश्न नंबर चार, रिजर्व पुलिस लाइन के सभी रक्षकों अनुरक्षकों को ड्यूटी का आदेश दे सकता है और उसका निरीक्षण कर सकता है। तो ऑप्शन ए है यहाँ पर पुलिस अधीक्षक, ऑप्शन बी है रिजर्व अधीक्षक, ऑप्शन बी है महानिरीक्षक और ऑप्शन डी है यहाँ पर सहायक अधीक्षक। तो यहाँ पर जो है ऑप्शन सी सही है, यानी जो रिजर्व पुलिस लाइन है उसके सभी रक्षकों अनुरक्षकों को ड्यूटी का आदेश दे सकता है और उसका निरीक्षण कर सकता है रिजर्व निरीक्षक। तो जो रिजर्व निरीक्षक है वो ये सारे कार्य कर सकता है और ये जो है बात पैरा नंबर 18 इसको क्लियर करता है। पैरा नंबर 18 जो है जिसमें रिजर्व निरीक्षक जो है, रिजर्व इंस्पेक्टर, उसकी दायित्वों की बात की गई है, उसमें एक से एक दायित्व ये भी है। अगले प्रश्न पे आते हैं। रिजर्व निरीक्षक फॉर्म नंबर 13 में नित्य प्रथा कालीन रिपोर्ट करेगा। तो यहाँ पर ऑप्शन ए है, यानी जो रिजर्व निरीक्षक है वो फॉर्म नंबर 30 में नित्य प्रति प्रातः कालीन रिपोर्ट करेगा। किसको रिपोर्ट करेगा? तो पहला यहाँ पर जिला मजिस्ट्रेट को, दूसरा है यहाँ पर आयुक्त को, तीसरा महानिरीक्षक को और चौथा चौथा है यहाँ पर पुलिस अधीक्षक को। तो पुलिस अधीक्षक को ही फॉर्म नंबर थर्टी में रिजर्व पुलिस जो है निरीक्षक वो रिपोर्ट करेगा। और इस बात को भी पैरा नंबर 18 में क्लियरली बताया गया है। जो पैरा नंबर 18 है वो इस बात को भी डिस्क्राइब करता है। अगले प्रश्न पे आते हैं, प्रश्न नंबर सिक्सटी वन हंड्रेड सिक्स, मंडल का मंडल या हल्का निरीक्षक का मुख्य कर्तव्य है। तो ऑप्शन ए है यहाँ पर अपराध के अन्वेषण एवं रोकथाम का पर्यवेक्षण करना। ऑप्शन बी है यहाँ पर पुलिस हलके में जासूसी कार्य में सामंजस्य रखना और इसे प्रयोजन इस प्रयोजन के लिए दूसरे हल्का निरीक्षकों के साथ सहयोग करना। ऑप्शन सी अधीनस्थ थानेदारों की ईमानदारी दक्षता का आकलन करना। ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। तो यहाँ पर जो है जो मंडल या हल्का निरीक्षक का मुख्य कर्तव्य है अपराध के अन्वेषण एवं रोकथाम का पर्यवेक्षण करना। ऑप्शन ए यहाँ पर सही है। देखिए ये जो है इसका जो प्रावधान है वो पैरा नंबर फोर्टी बताता है। पैरा नंबर फोर्टी है वो इस चीज़ को डिस्क्राइब करता है। अगला प्रश्न आते हैं हम लोग, प्रश्न नंबर 107, मंडल या हल्का निरीक्षक हल्के के अंतर्गत आने वाले प्रत्येक थाने का एक वर्ष में कितनी बार जो है निरीक्षण करेगा? तो यहाँ पर ऑप्शन ए सही है, एक बार निरीक्षण करेगा। और ये बात भी जो है पैरा नंबर 40 में बताई गई है। तो पैरा नंबर 40 जो है इसमें कहता है मंडल या हल्का निरीक्षक जो होगा हल्के के अंतर्गत आने वाले प्रत्येक थाने का वर्ष में एक बार निरीक्षण जरूर करेगा। तो ये यहाँ पर ऑप्शन ए सही है। क्वेश्चन नंबर 108, थाना का भार साधक अधिकारी कौन होता है? जो थाने का भार साधक अधिकारी है वो यहाँ पर कौन होता है? तो पहला ऑप्शन यहाँ पे निरीक्षक, दूसरा बी है ऑप्शन यहाँ पे मंडल निरीक्षक, और ऑप्शन सी है यहाँ पे उप निरीक्षक, और ऑप्शन डी है यहाँ पे कोई भी नहीं। तो यहाँ पर जो थाने का भार साधक अधिकारी होता है वो ऑप्शन सी है उप निरीक्षक। यहाँ ए ये गलत दिया हुआ है, तो उप निरीक्षक जो है वो थाने का भार साधक अधिकारी होता है, यानी आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा। और इस इस बात की जो चर्चा की गई है वो पैरा नंबर 43 में बताया गया। पैरा नंबर 43 इस चीज़ को क्लियर करता है कि थाने का भार साधक अधिकारी उप निरीक्षक होगा। अगले प्रश्न पे आते हैं 109, पैराग्राफ 546, 546 में निर्धारित सीमा तक अपने अधीनस्थों से ड्रिल कवायद कराएगा। तो कौन कराएगा यहाँ पे? ऑप्शन ए उप निरीक्षक, ऑप्शन बी है मंडल निरीक्षक, ऑप्शन सी है पुलिस अधीक्षक, ऑप्शन डी है आयुक्त। तो यहाँ पर जो है ऑप्शन बी सही है, मंडल निरीक्षक। जो मंडल निरीक्षक है वो ऐसा कराएगा और इस बात को क्लियरली पैरा नंबर पैराग्राफ 546 में बताया गया है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही है, ये ऑप्शन सी नहीं होगा यहाँ पे। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 110, थानों में संगीन सहित अग्नेयास्त्र, कारतूस के थैले, भंडार आदि हथियार किसके व्यक्तिगत नियंत्रण में होंगे? यानी जो थाने में जो गोला बारूद, बंदूकें, राइफलें रखी होती हैं वो किसके नियंत्रण में रखी जाएंगी, कौन उसकी कस्टोडियन होगा, किसके अध्यक्षी में होगी वो? तो यहाँ पर ऑप्शन ए है पुलिस अधीक्षक, ऑप्शन बी है उप अधीक्षक, ऑप्शन सी है उप निरीक्षक और ऑप्शन डी है महानिरीक्षक। तो यहाँ पर जो है ऑप्शन सी सही है, उप निरीक्षक की कस्टडी में थाने में रखे हुए कारतूस, गोला बारूद, भंडार, हथियार इत्यादि सभी जो है उप निरीक्षक की कस्टडी में रहेंगे। और इस चीज़ को क्लियरली डिस्क्राइब किया गया है para number para number 66, para number 66 police regulation, Uttar Pradesh police regulation ये कहता है कि जो थाने में हथियार और अस्त्र, बारूद, गोला बारूद इत्यादि जो भी चीज़ें रहेंगी वो सब पुलिस निरीक्षक की सुरक्षा में रहेंगी। अगला प्रश्न है 111, थाने का भार साधक अधिकारी का कर्तव्य। तो जो थाने का भार साधक अधिकारी है उसका कर्तव्य है वह थाने में अपनी उपस्थिति के समय स्वयं डाक खोलेगा और सभी वस्तुएं, पहले यहाँ पे डाक खोलेगा और सभी वस्तुएं प्रतिवेदन आदेश प्राप्त करेगा जो वहाँ भेजी अथवा दी गई हैं, जो भी वहाँ पर लेटर पत्र आए हुए हैं थाने में उन सभी को देखेगा वो।
अगला है ऑप्शन बी यहाँ पर, वह जर्नल डायरी में हस्ताक्षर करेगा और उस दिन की ड्यूटी का प्रबंधन करेगा और ऐसे कोई भी निर्देश देगा जो आवश्यक समझे। ऑप्शन सी है यहाँ पर, वह माल खाना या नित्य निरीक्षण करेगा और लेखा पुस्तकों की जांच करेगा और उनकी तुलना जर्नल डायरी में लिखी सुसंगत प्रविष्टियों से करेगा और नित्य प्रति रोकड़ बाकी प्रमाणित करेगा। और ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। तो इस प्रश्न का जो उत्तर है वो है उपयुक्त सभी। ये सारे काम जो है थाना अध्यक्ष के होंगे और थाना अध्यक्ष इनको सभी कार्यों को करेगा। अगले प्रश्न पे आते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर 112, पुलिस डायरी दिया गया है। तो पुलिस डायरी ऑप्शन ए है यहाँ पर पैरा नंबर 106, ऑप्शन बी है पैरा नंबर 107, ऑप्शन सी है पैरा नंबर 108 और ऑप्शन डी है पैरा नंबर 110। तो पुलिस जो डायरी है वो क्लियरली पैरा नंबर 108 में दी है, ऑप्शन सी यहाँ पर सही है। अब हम लोग बात करते हैं कि पैरा नंबर 106 क्या कहता है। पैरा नंबर 106 है ये घटना स्थल को बताता है, यानी पैरा नंबर 106 है ये घटना, घटना स्थल की चर्चा करता है। तो जो घटना स्थल है उसके बारे में जो डेफिनेशन दी गई है, यानी उसके बारे में बताया गया है, वो चीज़ जो है वो पैरा नंबर 106 में बताएगी। पैरा नंबर एक जो है 107 क्या कहता है, पैरा नंबर 107 जो है वो अन्वेषण करने वाले यानी इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जो है उस अधिकारी की ड्यूटीज़ के बारे में बताया गया, यानी जो अन्वेषण करने वाला जो अधिकारी है उसके कर्तव्यों को पैरा नंबर 107 में डिस्क्राइब किया गया है। पैरा नंबर 108 में हम लोग बताई दिए कि पुलिस डायरी की बात करता है। और पैरा नंबर जो है 110, पैरा नंबर 110 जो है वो अधिकारी का विवेक और संदिग्ध व्यक्ति की गिरफ्तारी की बात करता है, यानी अधिकारी जो है वो अपने विवेक से कार्य लेगा और अगर उसे लगता है कि कोई व्यक्ति संदिग्ध है, ये व्यक्ति किसी अपराध में संबंधित हो सकता है या अपराध से जुड़ा हुआ किसी तरह से व्यक्ति है, तो उस व्यक्ति की गिरफ्तारी का प्रावधान जो है पैरा नंबर 110 में दिया गया है। ठीक है, तो क्लियर हो गया ये। तो यहाँ पर जो पुलिस डायरी है वो पैरा नंबर 108 में दी गई है। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 113, प्रधान कांस्टेबल थाने का मोरर के कर्तव्यों का उल्लेख किस बीएनएम में किया गया है? तो किस बीएनएम में किया गया? ऑप्शन ए यहाँ पर पैरा नंबर 53, ऑप्शन बी है पैरा नंबर 34 में, ऑप्शन सी है पैरा नंबर 55 में और ऑप्शन डी है इसमें से किसी में नहीं। तो ये क्लियर है यहाँ पर जो प्रधान कांस्टेबल थाने का मोहर्रर है के कर्तव्यों का उल्लेख जो है वो पैरा नंबर 55 में दिया गया है।
यानी ऑप्शन सी सही होगा यहाँ पे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 114, सामान्यतः किसी कांस्टेबल पुलिस थाने या चौकी से लगातार कितने दिन और कितनी रातों तक अनुपस्थिति नहीं रहना चाहिए? यानी सामान्यतः कोई कांस्टेबल है जो किसी थाने के चौकी में ड्यूटी है उसकी, और वो लगातार कितने दिन और कितनी रातों तक अनुपस्थित उसे नहीं रहना है, मतलब उसकी रिस्ट्रिक्शन है कि इससे ज़्यादा दिन आप नहीं रह सकते हो, तो इतने दिन नहीं रहने के लिए जो है पहला ऑप्शन है दो दिन या दो साल, दो दिन और दो साल। ऑप्शन बी है यहाँ, बिल्कुल इरिलीवेंट लग रहा है ये, दो साल बहुत ज़्यादा हो जाता है। ऑप्शन बी है यहाँ पर तीन दिन और दो, ऑप्शन सी है यहाँ पर एक दिन और एक रात, और ऑप्शन डी है यहाँ पर ऐसा आवश्यक नहीं है। तो इस प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन बी, तीन दिन और दो रात से अधिक जो है थाने का कांस्टेबल जो है अनुपस्थित थाने में नहीं रह सकता है, तो ऑप्शन बी सही है। और यहाँ पर इस बात का जो प्रावधान है वो पैरा नंबर, पैरा नंबर 63 में दिया गया, पुलिस रेगुलेशन की पैरा नंबर 63। क्वेश्चन नंबर 115, सशस्त्र पुलिस बल की शाखा, तो कौन सी पुलिस है यहाँ पे? सशस्त्र पुलिस बल है जिसके पास हथियार होते हैं। शाखा जिस आ, किसके विशिष्ट नियंत्रण में, यहाँ नियंत्रण की बात की जा रही है, किस अधिकारी के अंडर में होगी, के अंतर्गत है, और जो इस बात के लिए उत्तरदायी और वो अधिकारी रिस्पॉन्सिबल है, किस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल है कि अधीक्षक अनुशासन एवं दक्षता बनाए रखेंगे, यानी जो पुलिस अधीक्षक है वो यहाँ पर अधीक्षक जो है वो अनुशासन बनाए रखेंगे और अपने कार्य को मेंटेन रखेंगे। तो यहाँ पर ऑप्शन ए देखते हैं, यहाँ ऑप्शन ए है पुलिस अधीक्षक, ऑप्शन बी है उप महानिरीक्षक, ऑप्शन सी है अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक और ऑप्शन डी है उप अधीक्षक। तो यहाँ पर जो है ऑप्शन बी एकदम सही है, उप महानिरीक्षक। और इस चीज़ को क्लियरली यहाँ पर बताया गया है पैरा नंबर, पैरा नंबर 65 में, जिसमें क्लियर कहता है कि डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल, यानी जो डिप्टी डीआईजी हैं, डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल हैं, वो इस चीज़ को देखेंगे और उनके ही अंडर में यहाँ पर सशस्त्र पुलिस बल होगा और उनके ही जो है निरीक्षण में जो है अधीक्षक अनुशासन और दक्षता को बनाए रखेंगे। तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही है और यहाँ ये ऑप्शन गलत दिया है, ऑप्शन डी नहीं होगा। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 116। 116 क्या कहता है? सशस्त्र पुलिस बल का कार्य है खजाने, तहसील और हवालातों की रक्षा करना। ऑप्शन बी है यहाँ पे तिजोरी और सरकारी संपत्ति का अनुसरण करना। ऑप्शन सी है युद्धागार, अयोध्यागार, पुलिस, भारत, भारत व आवास गृह की सेवा करना, अत्यवस्था, हिंसा के अपराध को दबाव या रो, दबाना और रोकना।
का पीछा करना और पकड़ना, और ऑप्शन डी है यहाँ पर केवल सी। तो यहाँ पर जो प्रश्न को एक बार फिर से देख लेते हैं, सशस्त्र पुलिस बल का जो कार्य है वो जो अयोध्या पुलिस भारत आवास गृह जो होते हैं, सिक्योरिटी जो घरों में राज जो अधिकारियों की जो यानी जो नेता हैं, हमारे मंत्री हैं, उनकी जो सिक्योरिटी है उसको देखना, और यहाँ पे अव्यवस्था, हिंसा के अपराध, अपराध को दबाना और रोकना, और ख़तरनाक अपराधियों का पीछा करना और उन्हें पकड़ना, ये सारे कार्य जो हैं सशस्त्र पुलिस बल के हैं। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन सी सही है। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 117, सशस्त्र पुलिस बल का न्यायत्व यानी उसके जो है कौन उसको कंट्रोल करे, कौन उसका जो मतलब मतलब उसका नेतृत्व करेगा, करने के लिए रखा जा सकता है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए है एक राजपत्रित अधिकारी को, ऑप्शन बी है निरीक्षक को, ऑप्शन सी है राजपत्रित अधिकारी ना हो तो निरीक्षक को, और ऑप्शन डी है ए और सी दोनों को। तो यहाँ पर जो है 117 में ऑप्शन सी सही होगा। अगर राजपत्रित अधिकारी नहीं है तो यहाँ पर जो है निरीक्षक को उसका नेतृत्व करने को मिलेगा सशस्त्र पुलिस का। वैसे प्रथम दृष्टया राजपत्रित अधिकारी होगा, मगर अगर वो नहीं है तो निरीक्षक कमान संभालेगा। ठीक है, अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 118, गोली केवल तभी चलाई जाती है, ऑप्शन ए है कब गोली चलाई जाएगी उसके बारे में बात की जा रही है। ऑप्शन बी है जब मजिस्ट्रेट उपस्थित हो, ये तो सही है, मजिस्ट्रेट की पावर होती है गोली चलवाने की। ऑप्शन बी है यदि मजिस्ट्रेट उपस्थित नहीं है और भार साधक अधिकारी को पूर्णतः आश्वासक यानी उसे आवश्यक लगता है भार साधक अधिकारी को कि यहाँ गोली चलाना बहुत आवश्यक है, समझता है तो कि प्राण व अथवा संपत्ति, और किस लिए चलाएगा, प्राण और संपत्ति की रक्षा करने के लिए गोली चलाई जाएगी। तो यहाँ पर जो ऑप्शन डी एकदम सही है, यानी दोनों ही ऑप्शन यहाँ पर सही है। पहला तो जो गोली चलाई जाएगी वो मजिस्ट्रेट की उपस्थिति में चलाई जाएगी और वहाँ पर मजिस्ट्रेट रिस्पॉन्सिबल होगा उस चीज़ के लिए, और अगर मजिस्ट्रेट नहीं है तो फिर भार साधक अधिकारी जो होगा उसे लगता है कि गोली चलाना आवश्यक है संपत्ति और प्राण की रक्षा के लिए, तो वो गोली चला सकता है। तो यहाँ पर ये चीज़ एकदम सही है, ऑप्शन डी यहाँ पर सही होगा। और इस चीज़ को क्लियरली डिफाइन किया गया, दिखाया गया है पैरा नंबर 70 का सेक्शन नंबर डी, सेक्शन 70 का, वो इस चीज़ को क्लियरली बताता है पुलिस रेगुलेशन एक्ट में। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 119, जिले के लिए बंटवारा किए गए से अधिक समस्त सिपाहियों की मांग महानिरीक्षक से सामान्यतः कितने सप्ताह पूर्व की जानी चाहिए? तो यहाँ पर 3 सप्ताह पूर्व ऐसी मांग महानिरीक्षक से की जानी चाहिए। अगर किसी जिले में जो पुलिस मिली है उस निर्धारित पुलिस से अधिक मात्रा में पुलिस चाहिए होती है तो महानिरीक्षक से तीन माह पूर्व, तीन सप्ताह पूर्व उसकी मांग करनी होगी। तो ऑप्शन डी बी यहाँ पर सही है। अगले प्रश्न पे आते हैं, अंतिम प्रश्न है इस वीडियो का।
120 एक महा मजिस्ट्रेट जो बलवा अथवा दंगा में पुलिस को अनुदेश देने का अवसर पाते हैं, यानी यहाँ पर बलवा और दंगा हो रहा है, पुलिस को निर्देश देने का अवसर है उनके पास, तब उन्हें अपना आदेश पुलिस को किसके द्वारा देना चाहिए? तो ऑप्शन ए है यहाँ पर पुलिस अधीक्षक, ऑप्शन बी है यहाँ पर उप महानिरीक्षक और ऑप्शन सी है उस पुलिस अधिकारी के द्वारा जो नायकत्व कर रहा हो, यानी जो संचालन कर रहा हो यहाँ पर, और ऑप्शन डी है सीधे सीधे पुलिस को, ऑप्शन डी है यहाँ पर सीधे पुलिस को। तो इस प्रश्न का जो उत्तर होगा वो यहाँ पर जो सबसे सीनियर मोस्ट अधिकारी होगा मजिस्ट्रेट, उसी को आदेश देगा। परंतु अब देखा जाए तो यहाँ पर जो है, यहाँ पुलिस अधिकारी जो है जो उसका नायकत्व कर रहा है तो उसको वो आदेश दे सकता है, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। परंतु अगर ऐसा नहीं है तो जो भी वहाँ पर सबसे सीनियर मोस्ट ऑफिसर है वो ही उसी को वो आदेश देगा। इसी के साथ इस वीडियो को हम लोग समाप्त करते हैं। आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो बेल आइकन का जो बटन है उसको ज़रूर दबा दीजिए, जिससे कि आगे आने वाले जो भी वीडियो होंगे उनका नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। ठीक है, thank you for watching.